आ गई चुनावी चंदे की लिस्ट किसने किसको किया सबसे ज्यादा माला माल लोगसभा चुनावों से पहले पता चल गया है कि किस पार्टी को आखिर किसने कितना चुनावी चंदा दिया और चंदा इतना दिया कि राजनेतिक पार्टियां माला माल हो गई जिसमें बीजेपी अवल रही क्योंकि बीजेपी को अब तक 60 अरब का चंदा मिल चुका है जी हाँ 60 अरब नमस्कार मैं हूँ आपके साथ हर्ष भारदवाज आप देख रहे हैं शिष्ट भारद लोकसभा इलेक्शन से ठीक पहले चुनाव आयोग ने इलेक्ट्रोरल बॉंड का डेटा अपनी वेबसाइट पर अपलूड कर दिया है आयोग में State Bank of India से बॉंड खरीदने वाले और खरीदे गए इन बॉंड को कैश कराने वाली रादनीतिक और अन्य तमाम लोगों के नाम अपनी वेबसाइट पर अपलूड कर दिये हैं चुनावी चंदे का डेटा ओनलाइन होते ही हर किसी के मन में एक सवाल उठ रहा है कि सबसे ज़्यादा चुनावी चंदा देने वाला शक्स कौन है और किस पार्टी को सबसे ज़्यादा चंदा विला तो आजम इन सभी सवालों के जवाब आपको देने जा रहे हैं दरसल इस डेटा के मताबिक बीजेपी सबसे ज़्यादा चुनावी चंदा हासिल करने वाली पार्टी बनी है बीजेपी को 60 अरफ से ज़्यादा का चंदा विला खालांकि दूसरे नंबर पर देश की मुख्य विपक्षी पार्टी कॉंग्रेस नहीं है अब आप ये भी ज चाहते होंगे कि दूसरे नंबर पर आखिर कौन सी पार्टी है दरसल दूसरे नंबर पर ममताब एनर्जी की पार्टी ऑल इंडिया त्रिणमूल कॉंग्रेस यानि टीमसी रही दरसल बीजेपी चुनावी बॉंड पाने वाली सबसे बड़ी पार्टी है बीजेपी को 12 प् के तहट 1609 करोड प्राप्त किये हैं उसके बाद कॉंग्रेस का नंबर रहा जिसे 1421 करोड रुपे मिले किस लिस्ट में अगला नंबर भारत राष्ट समीती का है उसे 1214 करोड रुपे चुनावी बॉंड के तोर पर मिले इसके बाद बीजू जनता दल है जिने 775 करोड आपको बता दे कि सुप्रीम कोड ने SBI को 12 मार्च तक इलेक्टोरल बॉंड की खरी से जुड़ी जानकारी उपलब्द कराने का निर्धेश दिया था अधालत ने चुनाव आयोक से जानकारी को 15 मार्च की शाम 5 बजे तक अपनी वेबसाइट पर सार्जिनी करने का फिलाल चुनावी चंदा चर्चा में है क्योंकि साल 2018 में केंद्र सरकार इस पॉलिसी को चुनाव में पारदर्शिता लाने के लिए संसद में लेकर आई थी लेकिन उसके बाद जिन दानदाताओं ने पॉलिटिकल पार्टी को बॉंड खरीद कर चंदा दिया और इसमें अपसे ज़्यादा उसी को फाइदा हुआ खेट क्या वाकई ऐसा हुआ है या नहीं हम आपको जरूर बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि चुनावी चंदा देने वाला आखिर कौन है और किस ने पार्टियों को चुनावी चंदा दिया फ्यूचर गेमिंग और होटल सर्विसिज ने 1368 करोड रुपे दिये मेगा इंजिनियरिंग एंड इंफ्रस्ट्रक्चर लिम्टेड ने 966 करोड रुपे दिये क् certified चेंज फ्राइवेट लिम्टेड ने 410 करोड रुपे दिये वेदान्ता लिम्टेड ने 400 करोड रुपे दिये हल्दी एनरजी लिम्टेड ने 377 करोड रुपे दिये भारति गरुप ने 247 करोड रुपे SL Mining and Industry Limited ने 224 करोड रुपे Western UP Power Transmission 220 करोड रुपे दे चुका है Kevinter Food Park Infra Limited 194 करोड रुपे दान में दे चुका है Mother La Limited ने 185 करोड रुपे DLF Group ने 170 करोड रुपे या Shoda Super Speciality Hospital ने 162 करोड रुपे उतकल Aluminia International ने 145 करोड तीन लाक रुपे Jindal Steel and Power Limited ने 123 करोड रुपे Builda Carbon India ने 105 करोड रुपे जब Piroongta Suns ने 100 करोड रुपे दिये Dr. Redis ने 80 करोड रुपे Piramal Enterprises Group ने 60 करोड रुपे Naviug Engineering ने 55 करोड रुपे Shridi Science Electricals ने 40 करोड रुपे Edel Wiles Group ने 40 करोड रुपे Supply Limited ने 49 करोड दो लाक रुपे Industry ने 33 करोड रुपे चंदा दिया साथ Jindal Sten Less ने 30 करोड रुपे Bajaj Oto ने 25 करोड रुपे Sun Pharma Laboratories ने 25 करोड रुपे Mankind Pharma ने 24 करोड रुपे Bajaj Finance ने 20 करोड रुपे और Maruti Suzuki इंडिया ने 20 करोड रुपे दिये साथी साथ Ultra Track ने 15 करोड रुपे का रादनितिक पार्टियों को चंदा दिया तो चंदा देने वालों के लिस्ट लंबी है लेकिन सबसे ज़्यादा BJP पर इसवक सवाल खड़े हो रहे है क्योंकि सबसे ज़्यादा इन कंपनियों ने BJP को चंदा दिया है चुनावायों के जानकारी जारी करने के बाद वरिष अधिवक्ता प्रशान खुषण ने चुनावी बॉन्ड खरीदने वाली दूसरे नंबर पर रहे मेगा इंजिनिरिंग एंड इंफ्रस्ट्रक्चर लिम्टेट को लेकर सवाल खड़े किये प्रशान खुषण ने ट्वीट में कहा कि 11 अप्रेल 2023 को मेगा इंजिनिरिंग ने 100 करोड रुपे के इलेक्टोरल बॉन्ड किसको दिये लेकिन एक महीने के अंदर ही उसे बीजेपी की महराज सरकार से 14,400 करोड पे का कॉन्ट्रेक्ट मिल जाता है जो बड़े सवाल खड़े करता है सवाल ये भी उट रहे हैं कि संसदिय प्रक्रिया के तहट जो कानूनी व्यवस्था बनाई गई क्या उसकी कोई सम्वेधानिक पवित्रता नहीं है क्योंकि पूर्व के चंदा देने वाले संप्रभू कानून गारंटी के अधार पर काम कर रहे थे इतके पीछे सरकार का मकसद चुनाव में काले धन को रोकना था सरकार का मकसद ये था कि चुनाव में नगदी के फ्लो को रोका जाए और चंदे को वैधता प्रदान की जाए पूर्व विक्तमंत्री अरुन जेटली ने भी कहा था कि बॉंड पॉलिसी का मकसद चुनाव में पारदर्शिता लाना है खैर पूरे मामले में बीजेपी सवालों के घेरे में हैं विपक्षित दलो का आरुप है कि बीजेपी को इस बॉंड से सबसे ज़्यादा हुआ ADR यानि Association for Democratic Reforms ने भी अपनी रिसर्च में जो आकड़ा पेश किया था उसके मताविक भारते जनता पार्टी को सबसे ज़्यादा पॉलिटिकल डोनेशन मिला या आकड़ा Congress को मिले दान से कहीं ज़्यादा है फिराल इस पर BJP का कहना है कि BJP को सबसे ज़्यादा चंदा मिलने की एक वज़े ये भी है कि देश के करीब 58% हिस्से पर भारते जनता पार्टी का शाशन है जबकि 41% हिस्से में 11% का शाशन है 58% के उन हिस्सों में जहां BJP सत्ता में है वहां देश की 57% आबादी रहती है जबकि 11 BJP हिस्सों में देश की 43% आबादी रहती है इस अधार पर भी BJP का मानना है कि अगर देश के सबसे बड़े हिस्से में उसकी सत्ता है तो उसे सबसे ज़्यादा चुनावी चंदा मिलना लास्मी है फिलाल जब तो चुनावी चंदे की लिस्ट सामने आई है तब तो राजनीतिक पार्टियों पर सवाल खड़े हु रहे हैं जिसका जवाब देने से अभी फिलाल पार्टियां बच रही है लेकिन कहते हैं ना सच कभी ना कभी तो सामने आई जाता है और सच यही है जो हम आपको बता रहे हैं क्योंकि श्रेष्ट भारत सच बताता है और बताता रहेगा फिलाल ऐसी और खबरों के लिए आप देखते रहेए श्रेष्ट भारत